दोस्तों, बिहार Beltron Joining को लेकर बहुत ही बढ़िया अपडेट निकल के आ चुके हैं। मैंने आप लोग को पिछले वीडियो में जानकारी दिए होंगे कि छठ के बाद आप लोग को 500 सीट पे ज्वाइनिंग देखने को मिलेगा। तो आज इस वीडियो में जानेंगे कि आप लोग को किस तरह से ज्वाइनिंग लेटर प्राप्त करना है और किसके द्वारा ये ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा और ये ऑनलाइन के माध्यम से मिलेंगे या ऑफलाइन के माध्यम से मिलेंगे, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेंगे। साथ ही अभी एलआरसी में अब की बार जो ज्वाइनिंग किए स्टूडेंट सब, ऐसे कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे स्टूडेंट सब ज्वाइनिंग नहीं किए, तो वहाँ पे सीट खाली जो रह जाएंगे तो वहाँ पे क्या अब की बार दोबारा से ज्वाइनिंग होने वाले हैं या नहीं होने वाले, वो भी अपडेट मिल जाएंगे। इसके लेकर ऑफिशियल लेटर भी जारी कर दिया है कि कहाँ कहाँ पे स्टूडेंट सब ज्वाइनिंग नहीं किए और एलआरसी में अभी कहाँ कहाँ पे सीट खाली रह गए, ऐसे कौन सा डिस्ट्रिक्ट के प्रखंड है जहाँ से अधियाचना नहीं गया है, उसका भी लेटर जारी कर दिया है। चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि कहाँ कहाँ पे सीट अभी खाली रह गए और जहाँ पे खाली रह गए तो क्या अब की बार दोबारा ज्वाइनिंग होंगे या नहीं होंगे, इसका जो है लिस्ट जारी कर दिया है। और कौन कौन सा ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर अभी तक अधियाचना नहीं भेजा गया है, उसका भी लिस्ट जारी कर दिया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले समझ लीजिए कि बिहार Beltron के पास नगर एवं आवास विभाग से जो दो सौ छिहत्तर सीट जा चुके हैं, उसमें से टोटल 125 स्टूडेंट का अभी तक में ज्वाइनिंग करवाए थे, लेकिन 125 का जो ज्वाइनिंग करवाए थे उसमें सभी स्टूडेंट का होम डिस्ट्रिक्ट पटना दिखाया जा रहा था। तो ये काफ़ी प्रॉब्लम हो चुका था, लेकिन आज ये लिस्ट जारी किया गया। यहाँ पर देखिए 21 अक्टूबर 2022 अभी ही जारी किया गया है। जो भी छात्र का नगर एवं आवास विभाग में ज्वाइनिंग आए थे, आप सभी का जो है पोस्टिंग चेंज कर दिया गया है। तो आप अपना पोस्टिंग देख सकते हैं, सभी का चेंज हो चुका है। तो ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम था, तो इसका लिस्ट जारी कर दिया। यहाँ आप देखिए टोटल 125 स्टूडेंट है। इसको मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दिया हूँ, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं, सबका पोस्टिंग चेंज कर दिया गया है। उसके बाद समझ लीजिए कि अभी जो एलआरसी डिपार्टमेंट में हज़ार अड़सठ का ज्वाइनिंग हो रहा है, तो उसमें सभी डिस्ट्रिक्ट के प्रखंड से अधियाचना भेज दिया गया है। इसका जो अधियाचना कंप्लीट हो चुका है या नहीं हुआ है, इसके बारे में समझ लीजिए। उसके बाद आपको हम जानकारी देंगे कि एलआरसी में अभी ऐसे कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहां पे स्टूडेंट सब ज्वाइनिंग नहीं किए अब की बार, कितना सीट खाली रह जाएंगे और उस पर ज्वाइनिंग कब तक देखने को मिलेगा, आपको सारी जानकारी मिलेंगे। यहाँ पर देख लीजिए ऐसे कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो डिस्ट्रिक्ट के प्रखंड से अधियाचना नहीं भेजा गया, वो लिस्ट जारी किया गया। यहाँ पर देखिए टोटल 127 ऐसे प्रखंड है जहाँ से अधियाचना नहीं भेजा गया है। बिहार में टोटल अड़तीस जिले है और अड़तीस जिले में हर एक जिले में दो चार पाँच ऐसे प्रखंड है जो प्रखंड से छूट गए अधियाचना जाना। टोटल 127 ऐसे प्रखंड है जहां से अधियाचना नहीं भेजा गया। तो चलिए आगे जान लेते हैं इन सब पर अधियाचना कब तक में भेजे जाएंगे, ताकि आप लोग को छठ के बाद 500 सीट पर जो ज्वाइनिंग होने वाले, ताकि आप लोग को ज्वाइनिंग मिल सके। तो चलिए आगे जान लेते हैं कि इन सब पे कब तक अधियाचना भेज दिए जाएंगे और अब की बार जो एलआरसी में सीट खाली रह जाएंगे, कितना सीट खाली रह जाएंगे, उसका भी लिस्ट जारी कर दिया है। तो चलिए जान लेते हैं कि उस पर कब तक आपको ज्वाइनिंग देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जो भी डिस्ट्रिक्ट देखें, इन सभी डिस्ट्रिक्ट में प्रखंड का नाम है। यहाँ पर देखिए सर्कल का नाम है, इसको मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दिया हूँ, इसको हम सभी को पढ़ के नहीं बता पाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। इसको मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दिया, आप वहां से जाकर देख लीजिए ऐसे कौन कौन सा सर्कल है जहां से अधियाचना नहीं भेजा गया है। आगे यहाँ पर देखिए, अब की बार जो एलआरसी में ज्वाइनिंग हुआ है अभी तक में 900 के आसपास जो स्टूडेंट का ज्वाइनिंग हुआ है उसमें से टोटल चौवन ऐसे स्टूडेंट हैं जो अब की बार ज्वाइनिंग नहीं किए हैं। तो चौवन स्टूडेंट जो ज्वाइनिंग नहीं किए थे, जहाँ पे अब की बार स्टूडेंट सब ज्वाइनिंग नहीं किए थे, इसके लेकर मैं पिछले वीडियो में जानकारी दिए थे। अब की बार जो एलआरसी में ज्वाइनिंग होंगे, अब की बार जहाँ पे स्टूडेंट सब ज्वाइनिंग नहीं करेंगे वहाँ पे नए स्टूडेंट को फिर से ज्वाइनिंग करवाएंगे, लेकिन अब की बार एलआरसी में सीट खाली नहीं रहेगा। लेकिन वही सही हुआ। यहाँ पे देखिए टोटल चौवन स्टूडेंट जो अब की बार ज्वाइनिंग नहीं किए, तो यहाँ पे जो दोबारा से requesting for be receive from circle office, मतलब इसको कहना है कि जो सर्कल ऑफिस में जहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं किए वहाँ पे जो है नए स्टूडेंट को फिर से ज्वाइनिंग करवाई, लेकिन वहाँ पे सीट खाली नहीं रहना चाहिए। चलिए कुछ महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में समझ लीजिए। छठ पूजा के बाद जो आप लोग को ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा वो किस तरह से मिलेगा ये समझ लीजिए। मैं वीडियो को लंबा ज़्यादा नहीं करूँगा। आपको बता दूँ, छठ पूजा के बाद जो ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाले हैं उसमें उन सभी स्टूडेंट को ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाले हैं जिनका उन्नीस सितंबर से लेकर के आज तक में जिनका भी ऑफर लेटर आए थे और आप लोग का कॉल नहीं आए, तो आप लोग को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि छठ पूजा के बाद पाँच सौ सीट पे एलआरसी के जो मंत्री है उसके द्वारा आप लोग को ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाले हैं। जिस तरह से पिछले बार पाँच सौ चौंतीस स्टूडेंट को एक बार में ही नियुक्ति पत्र मिल गए थे, उसी तरह से जो सीट अभी बच गए एलआरसी डिपार्टमेंट में उन सभी का जो है अब की बार ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाले हैं। जिनका भी अभी तक में ऑफर लेटर आए थे और एलआरसी में जो ज्वाइनिंग करेंगे और जहां से रिजाइन किए स्टूडेंट सब, जहां पे ज्वाइनिंग नहीं किए थे, उन सभी सीटों पे कम से कम पाँच सौ सीट पे एलआरसी से आप लोग को नियुक्ति पत्र मिलेगा। जिस तरह से पिछले साल पाँच सौ चौंतीस स्टूडेंट को एक बार में ही नियुक्ति पत्र मिल गए थे, उसी तरह से अब की बार भी आप लोग को नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। जो स्टूडेंट बच गए हैं एलआरसी में ज्वाइनिंग के लिए या जिनका ऑफर लेटर आ चुके हैं, उन सभी को मिला करके कम से कम पाँच सौ सीट पे आप लोग को नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। और बात रह जाती नगर एवं आवास विभाग में, तो इसमें आपको बता दो दो सौ छिहत्तर के आसपास बिहार Beltron के पास ऑफर गए थे, जिसमें मात्र अभी एक सौ पच्चीस स्टूडेंट का ज्वाइनिंग करवाए थे, तो और एक सौ डेढ़ सौ के आसपास ज्वाइनिंग करवाएंगे नगर एवं आवास विभाग में। तो उसके बाद बिहार Beltron के पास अधियाचना जाते हैं तब आप लोग को ज्वाइनिंग करवाएंगे। तो छठ पूजा के बाद हम लोग कहाँ कहाँ से अधियाचना जाएगा इसके लेकर कुछ आंदोलन करने वाले हैं। साथ ही बहुत सारे मंत्री से मिलेंगे, जहाँ जहाँ पे सीट खाली है उन सब सीटों पे अधियाचना भेजवाएंगे ताकि आप लोग को ज्वाइनिंग हो सके। और आपको बता दूं, छठ पूजा के बाद जो पाँच सौ के आसपास सीटों पे ज्वाइनिंग होंगे, इसके लेकर यहाँ पे देखिए एक लेटर जारी कर दिया कि जहाँ जहाँ पे सीट खाली रह गए वहाँ से जल्द से जल्द अधियाचना भेजवाइए। ये हर एक डिस्ट्रिक्ट को लेटर भेज दिया गया है। अधियाचना भेजने को लेकर काफ़ी दबाव बनाया जा रहा है। यहाँ देखिए पेपर में भी जारी कर दिया गया है। तो आप सोच सकते हैं अधियाचना जितना जल्द हो सके उतना जल्द भेजवाने को बोला है, ताकि छठ पूजा के बाद जो स्टूडेंट बच गए एलआरसी में और जिनका ऑफर आ गए उन सब का ज्वाइनिंग मिल सके है। तो और भी कोई क्वेश्चन है तो आप हमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप लोग को हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दिया जाएगा।